नमस्कार दोस्तों, Logical Hindu YouTube Channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, नब्बे के दशक में दिखाए जाने वाला धारावाहिक byomkesh bakshi किसे पसंद नहीं था। इसके फैंस आज भी मौजूद हैं। शरदिंदु बंदोपाध्याय ने byomkesh bakshi सीरीज में 50 से ज्यादा कहानियां लिखी थीं। हालांकि दूरदर्शन पर केवल 32 कहानियां ही दिखाई गई। इस वीडियो में हम लाए हैं byomkesh bakshi की आखिरी कहानी, जो ना तो कभी दूरदर्शन पर दिखाई गई और ना ही इंटरनेट पर उपलब्ध है। काफी प्रयासों के बाद हमें यह आखिरी कहानी प्राप्त हुई। तो बिना कोई समय गवाए शुरू करते हैं byomkesh bakshi सीरीज की आखिरी कहानी। हरिद्वार के निकट कंठी नाम का एक छोटा सा शहर था। उस शहर में कालीचरण नाम का एक व्यक्ति रहता था। कालीचरण अपनी पत्नी के साथ एक छोटे से मकान में रहता था। मकान था तो छोटा, पर दो मंजिल था। एक मंजिल में वो खुद रहता था और दूसरी में किराएदार विष्णु रहता था। कालीचरण की पत्नी बांझ थी, इसीलिए उन दोनों की कोई संतान न थी। कालीचरण रंगीले मिजाज का व्यक्ति था। कालीचरण अपनी पत्नी को मानसिक और शारीरिक रूप दोनों से प्रताड़ित करता था। एक रात कालीचरण की पत्नी की सोते समय सांस निकल गई और वो मर गई। अगले हफ्ते ही 40 वर्षीय कालीचरण एक 20 साल की लड़की को अपने घर ले आया। कालीचरण का कहना था कि वो उसकी दूर की साली लगती है, पर लोगों का मानना था कि वो उस लड़की को कहीं से खरीद कर लाया है और वो उससे अपनी हवस को पूरा करता है। पर कुछ भी हो, पूरे शहर में अब कालीचरण सालीचरण के नाम से मशहूर हो गया था। उसका किराएदार विष्णु उसे पसंद नहीं करता था। विष्णु का डर था कहीं कालीचरण उसकी पत्नी को ही ना भगा ले, पर क्योंकि कालीचरण का किराया कम था, इसीलिए विष्णु जैसे तैसे उसके घर में दिन काट रहा था। कालीचरण एक सरकारी लाइब्रेरी में काम करता था। कुछ दिनों से कालीचरण को आभास हो रहा था कि उसके घर में रह रही लड़की रीता का चक्कर कहीं और भी है। उसे आसपास के लोगों से भी पता चला कि पिछली गली में रह रहा अशोक अक्सर दोपहर में उसके घर आया जाया करता है। एक दिन कालीचरण दोपहर को घर पहुंच गया। रीता और अशोक को एक ही बिस्तर पर देखा तो आग बबूला हो गया। अशोक किसी तरह से वहां बच निकला, पर रीता की गर्दन को कालीचरण अपने हाथों से जकड़ चुका था।
रीता ने कुछ ही देर में दम तोड़ दिया। कालीचरण रीता की जान ले चुका था। कालीचरण पर केस चला। उसे पंद्रह साल की सजा सुनाई गई। कालीचरण के अच्छे व्यवहार के कारण उसे बारह साल की सजा के बाद छोड़ दिया गया। कालीचरण अपने पुराने घर वापस आ गया। विष्णु अब भी वहीं रहता था। वो बूढ़ा हो चुका था, पर उसकी पत्नी राधिका और भी सुंदर लग रही थी। राधिका ने जैसे ही कालीचरण को छज्जे पर से झांका, विष्णु ने राधिका को अंदर धकेल दिया। विष्णु छज्जे पर आकर बोला, कालीचरण साहब, आ गए आप। आपकी बहुत याद आती थी। कालीचरण बोला, याद आती थी तो मिलने क्यों नहीं आया? मुझे मेरे बारह साल का किराया चाहिए, वो भी नगद। सुनते ही विष्णु अंदर आ गया और दरवाज़ा तेज आवाज़ से बंद कर दिया। कालीचरण अब भी प्रतिशोध की ज्वाला से धधक रहा था। वह अशोक से प्रतिशोध लेना चाहता था। ना अशोक होता और ना ही रीता उसके झांसे में आती। उधर अशोक एक मशहूर शख्सियत बन चुका था। थिएटर और एक्टिंग में उसका जवाब न था। विदेशों में भी उसने कई नाटकों में अपना अभिनय दिखाया। संयोगवश आजकल अशोक कंठी में ही था। कंठी के राजकला थिएटर में उसका नाटक कीचक का बध धूम मचाए हुए था। कंठी में ही प्रफुल्ल नामक एक व्यापारी की दुकान भी थी। प्रफुल्ल बाबू गाड़ी खरीदने व बेचने का व्यापार करते थे। अजीत भी प्रफुल्ल बाबू के किराएदार के रूप में रहते थे। दरअसल अब अजीत और ब्योमकेश साथ काम नहीं करते थे। एक पड़ाव पर अजीत को ऐसा लगा था कि उसे अपनी अलग पहचान बनानी चाहिए। उन्हें लगा कि कंठी अपने आप को साबित करने के लिए अच्छी जगह रहेगी। एक दिन कलकत्ता से ब्योमकेश बाबू अजीत से मिलने कंठी पधारते हैं। ब्योमकेश कलकत्ता ही नहीं, पूरे भारत में एक बड़ा नाम बन चुके थे। उन्हें कौन नहीं जानता था। यही कारण था, जैसे ही ब्योमकेश अजीत से मिलने पहुँचे, प्रफुल्ल बाबू ने उन्हें फट से पहचान लिया। प्रफुल्ल बाबू, अरे ब्योमकेश जी आप, मुझे बता दिया होता मैं गाड़ी भिजवा देता। ब्योमकेश, अरे बड़ी मेहरबानी आपकी, अजीत कहाँ है? प्रफुल्ल बाबू, अरे अजीत साहब का पता ही नहीं रहता, सुबह सात बजे निकलते हैं और रात के दस बजे आते हैं। अरे मैं भी कितना बेवकूफ हूँ, आपको अंदर आने के लिए तो कहा ही नहीं, आइए आइए। ब्योमकेश, बड़ी मेहरबानी आपकी। प्रफुल्ल बाबू ने ब्योमकेश जी को रहने के लिए अपने यहाँ एक कमरा दे दिया।
प्रफुल्ल बाबू ब्योमकेश जी की खूब आओ भगत करने लगे। ब्योमकेश, अरे बकरे को हलाल करने से पहले कित, कितना खिलाओगे प्रफुल्ल बाबू? प्रफुल्ल बाबू की मंद मंद हँसी निकल गई। फिर बोले, ऐसी बात नहीं ब्योमकेश बाबू, आप हमारे घर आए, मेरा तो जीवन धन्य हो गया। बातों बातों में शाम हो गई। प्रफुल्ल बाबू बोले, अरे ब्योमकेश बाबू, पास के थिएटर में बड़ा मजेदार नाटक लगा है, कीचक का वध, देखने चलें क्या? ब्योमकेश बोले, क्यों नहीं, थिएटर से वापस आते आते अजीत भी आ जाएगा। तो क्या हुआ आगे? क्या घटने वाला था थिएटर में? क्या byomkesh bakshi आने वाली गुत्थी सुलझा पाएगा या अपनी जान से हाथ धो बैठेगा? जानने के लिए देखिएगा कहानी का आखिरी भाग, जो जल्द ही अपलोड किया जाएगा। मैं आशा करता हूं आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।